फ्रेंड्स, स्वागत है आपका हमारे यूट्यूब चैनल पर। फ्रेंड्स, आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे कक्षा 8 भाग 1 सामाजिक विज्ञान इतिहास हमारे अतीत थर्ड, जिसके चैप्टर संख्या 10 स्वतंत्रता के बाद, जिसके अभ्यास प्रश्न जो पाठ्य पुस्तक में हैं उनके सॉल्यूशन के बारे में आज हम करेंगे। चलिए शुरू करते हैं, फिर से याद करें। पहला प्रश्न है, नव स्वाधीन भारत के सामने कौन सी तीन समस्याएं थी? तो आंसर होगा, भारत के सामने कई बड़ी चुनौतियां थी, जिनमें से प्रमुख थी शरणार्थियों की समस्या, दूसरा था रियासतों की समस्या और तीसरा था एकता की समस्या। ठीक है, अगला प्रश्न है, योजना आयोग की क्या भूमिका थी? आंसर लिखेंगे, 1950 में सरकार ने आर्थिक विकास के लिए नीतियां बनाने और उनको लागू करने के लिए एक योजना आयोग का गठन किया था। इस बारे में ज़्यादा ज़्यादातर सहमति थी कि भारत मिश्रित अर्थव्यवस्था के रास्ते पर चलेगा। यहाँ राज्य और निजी क्षेत्र दोनों ही उत्पादन बढ़ाने और रोजगार पैदा करने में महत्वपूर्ण और परस्पर पूरक भूमिका अदा करेंगे। किस क्षेत्र की क्या भूमिका होगी, कौन से उद्योग सरकार द्वारा और कौन से उद्योग बाजार द्वारा यानी निजी उद्योगपतियों द्वारा लाए जाएंगे, विभिन्न क्षेत्रों और राज्यों के बीच किस तरह का संतुलन बनाया जाएगा, इन सबको परिभाषित करना योजना आयोग का काम था। अगला प्रश्न है, रिक्त स्थानों की पूर्ति कीजिए। हमने आंसर देकर रिक्त स्थानों की पूर्ति कर दी है, वो इस प्रकार हैं। केंद्रीय सूची में कराधान, रक्षा और विदेशी मामले विषय रखे गए थे। दूसरा है, समवर्ती सूची में वन और कृषि विषय रखे गए थे। तीसरा है, वह आर्थिक योजना जिसमें सरकारी और निजी दोनों क्षेत्र को विकास में भूमिका दी गई थी, उसे मिश्रित अर्थव्यवस्था मॉडल कहा गया। अगला है, पोट्टी श्री रामुल्लू की मृत्यु में इतना जबरदस्त आंदोलन हुआ कि सरकार को आंध्र भाषी राज्य के गठन की मांग को मानना पड़ा। अब अगला प्रश्न है, प्रश्न संख्या 4, सही या गलत बताइए। क, आज़ादी के समय ज़्यादातर भारतीय गांवों में रहते थे, ये भाई सही है, यहाँ पर लिखेंगे सही। अगला है, संविधान सभा कांग्रेस पार्टी के सदस्यों से मिलकर बनी थी, ये कथन गलत है, यहाँ पर लिखेंगे गलत। अगला है, पहले राष्ट्रीय चुनावों में केवल पुरुषों को ही वोट देने का अधिकार दिया गया था, ये कथन गलत है, यहाँ लिखेंगे गलत। अगला है, दूसरी पंचवर्षीय योजना में भारी उद्योगों के विकास पर जोर दिया गया था, यह कथन सही है, तो यहाँ लिखेंगे सही। अब अगला प्रश्न है, <clears throat> राजनीति में हमारे पास समानता होगी और सामाजिक व आर्थिक जीवन में हम असमानता की राह पर चलेंगे, कहने के पीछे डॉक्टर अंबेडकर का क्या आशय था? तो आंसर लिखेंगे, डॉक्टर अंबेडकर ने यह शब्द सभी प्रकार की असमानताओं को दूर करने के लिए कहे थे। संविधान सभा के सामने अपने अंतिम भाषण में उन्होंने कहा था कि राजनीतिक लोकतंत्र के साथ साथ आर्थिक और सामाजिक लोकतंत्र भी जरूरी हैं। यदि लोगों को वोट देने का अधिकार दे दिया जाता है तो इससे अमीर, गरीब व ऊंची नीची जातियों का भेदभाव अपने आप समाप्त हो, नहीं हो पाएगा। सच्चा राजनीतिक लोकतंत्र तभी स्थापित हो सकता है जब देश में सामाजिक और आर्थिक समानता भी सुनिश्चित की जाए।
अगला प्रश्न है, स्वतंत्रता के बाद देश को भाषा के आधार पर राज्यों में बांटने के प्रति हिचकिचाहट क्यों थी? आंसर लिखेंगे, 1920 के दशक में स्वतंत्रता संघर्ष की मुख्य पार्टी भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस ने आश्वासन दिया था कि स्वतंत्र भारत में प्रत्येक बड़े भाषाई समूह का अलग अलग प्रांत होगा, परंतु आज़ादी मिलने के बाद कांग्रेस ने इस दिशा में कोई पग नहीं किया। इसका कारण था देश का विभाजन। भारत धर्म के आधार पर दो राष्ट्रों में बंट गया था। स्वतंत्रता एक राष्ट्र को नहीं बल्कि दो राष्ट्रों को मिल रही थी। देश विभाजन के फलस्वरूप हिंदुओं और रूप में बीच हुए भीषण दंगों में 10 लाख से अधिक लोग मारे गए थे। ऐसे में यह चिंता स्वाभाविक थी कि भाषा के आधार पर इस तरह के और बंटवारे झेल पाएगा। प्रधानमंत्री जवाहरलाल नेहरू और उप प्रधानमंत्री वल्लभ भाई पटेल दोनों ही भाषा के आधार पर राज्यों के गठन के विरोधी थे। विभाजन के बाद नेहरू ने कहा था कि उपद्रवकारी प्रवृत्तियां सिर उठा रही हैं, जिन पर अंकुश लगाने के लिए राष्ट्र को शक्तिशाली और एकजुट होना होगा। पटेल ने भी कुछ ऐसा ही कहा था। इस समय भारत की पहली और आखिरी जरूरत यह है कि उसे एक राष्ट्र बनाया जाए। राष्ट्रवाद को बढ़ावा हर चीज़ को आगे बढ़नी चाहिए। उसके रास्ते में बाधा डालने वाली हर बात को खारिज कर दिया जाना चाहिए। हमने यही कसौटी भाषाई प्रांतों के प्रश्न पर भी उठाई थी, अपनाई थी। इस कसौटी के आधार पर भाषा के आधार पर प्रांतों के गठन की मांग को समर्थन नहीं दिया जा सकता। अगला प्रश्न, एक कारण बताइए कि आज़ादी के बाद भी अंग्रेज, अंग्रेजी जारी क्यों रही? अगला आंसर लिखेंगे, संविधान सभा के समय संविधान सभा में भाषा के प्रश्न पर तीखी बहस हुई। बहुत से लोगों का मानना था कि अंग्रेजों के साथ अंग्रेजी भाषा को भी विदा कर देना चाहिए। उनका कहना था कि अंग्रेजी के स्थान पर हिंदी को अपनाया जाए, परंतु जो लोग हिंदी भाषी नहीं थे उनकी राय अलग थी। संविधान सभा में बोलते हुए टी टी कृष्णामाचारी ने दक्षिण के लोगों की ओर चेतावनी देते हुए कि यदि उन पर हिंदी थोपी गई तो वहाँ के बहुत से लोग भारत से अलग हो जाएंगे। इस विवाद से बचने के लिए बीच का रास्ता निकाला गया। संविधान निर्माताओं ने हिंदी को भारत की राजभाषा का दर्जा दिया, जबकि अदालतों, सेवाओं, विभिन्न राज्यों के बीच संचार आदि के लिए अंग्रेजी का प्रयोग निर्णय लिया गया। इस प्रकार भारत में आज़ादी के बाद भी अंग्रेजी जारी रही। अगला प्रश्न है, आज़ादी के बाद प्रारंभिक दशकों के में भारत के आर्थिक विकास की कल्पना किस तरह की गई थी? तो आंसर लिखेंगे, स्वतंत्रता के बाद भारत में भारत की एक विशाल संख्या गांवों में रहती थी। आजीविका के लिए किसान और काश्तकार वर्षा पर निर्भर रहते थे। यही स्थिति अर्थव्यवस्था के गैर कृषि क्षेत्रों की थी। यदि फसल खराब हो जाती तो बढ़ई, बुनकर और अन्य कारीगरों की आय भी संकट में पड़ जाती थी। शहरों में फैक्ट्री, मजदूर भीड़ भरी झुग्गी बस्तियों में रहते थे। इस विशाल आबादी को गरीबी के चंगुल से निकालने के लिए न केवल खेती की उपज बढ़ाना आवश्यक था, बल्कि नए उद्योगों का निर्माण करना भी जरूरी था ताकि लोगों को रोजगार मिल सके। एक और विकास की प्रक्रियाओं को साथ साथ चलाना था। यदि भारत के विभिन्न वर्गों के बीच मतभेदों को दूर न किया जाता तो हिंसक और बहुत खतरनाक टकरावों का रूप ले सकते थे।
लिहाजा ऐसे टकराव देश के लिए महंगे पड़ते थे। कहीं ऊंची जाति और नीची जाति के बीच, कहीं हिंदुओं और मुसलमानों के बीच, तो कहीं किसी और की वजह से तनाव की आशंका बन जाती। और यदि दूसरी ओर आर्थिक व्यवस्था के लाभ जनसंख्या के बड़े भाग को नहीं मिले तो अधिक भेदभाव पैदा हो सकता था। ऐसी स्थिति में अमीर और गरीब, शहर, देहात, संपन्न और पिछड़े इलाकों का अंतर पैदा हो सकता था। अगला प्रश्न है, मीरा बहन कौन थी, उनके जीवन और आदर्शों के बारे में बताएं। आंसर लिखेंगे, मीराबाई का जन्म चौदह सौ अट्ठानवे ईस्वी में पाली के कुड़की गांव में हुआ था। वे सोलहवीं शताब्दी में की एक कृष्ण भक्त और कवयित्री थी। उनकी कविता कृष्ण भक्ति के रंग में रंग कर और गहरी हो जाती है। उनके गुरु रविदास जी थे। वे बचपन से ही कृष्ण भक्ति में रुचि लेने लगी थी। मीरा का मेवाड़ के राजा सिसोदिया राज परिवार में हुआ था। उदयपुर के महाराजा भोजराज उनके पति थे, जो मेवाड़ के महाराणा सांगा के पुत्र थे। विवाह के कुछ समय बाद ही उनके पति का देहांत हो गया। पति की मृत्यु के बाद उन्हें पति के साथ सती करने का प्रयास किया गया, किंतु मीरा इसके लिए तैयार नहीं हुई। वे विरक्त हो गई और साधु संतों की संगति में हरि कीर्तन करते हुए अपना समय व्यतीत करने लगी। पति के परलोकवास के बाद इनकी भक्ति दिन प्रतिदिन बढ़ती गई। ये मंदिरों में जाकर वहां मौजूद कृष्ण भक्तों के सामने कृष्ण जी की मूर्ति के सामने नाचती। मीराबाई का कृष्ण भक्ति में नाचना और गाना राज परिवार को अच्छा नहीं लगा। उन्होंने कई बार मीराबाई को विष देकर मारने की कोशिश की। घर वालों के इस प्रकार के व्यवहार से परेशान होकर वह द्वारका और वृंदावन चली गई। मीरा ने अपना संपूर्ण समय कृष्ण भक्ति गीतों की रचना करते हुए व्यतीत किया। उसने कुछ 250 पद मारवाड़ी, राजस्थानी, ब्रज, गुजराती मिश्रित भाषा में लिखे। उसकी प्रमुख रचनाओं में गीत गोविंद की टीका, नरसिंह जी का मायरा, राग सोरठ के पद, राग गोविंद का इस प्रकार ग्यारह ग्रंथ मिलते हैं। अगला प्रश्न है प्रश्न संख्या दस, पाकिस्तान में भाषा के आधार पर हुए उन विवादों के बारे में बताएं लगाएं जिनकी वजह से बांग्लादेश का जन्म हुआ। बांग्लादेश को पाकिस्तान से आज़ादी कैसे मिली? आंसर लिखेंगे, उन्नीस सौ सैंतालीस में जब पाकिस्तान बना इसे दो भागों में विभाजित कर दिया गया था, एक भारत के पूर्व में और दूसरा भारत के पश्चिम में। दो क्षेत्रों को न केवल भौगोलिक आधार पर विभाजित किया गया था बल्कि वे संस्कृति और भाषा के आधार पर भी विभाजित थे। पाकिस्तान के पश्चिमी भाग में उर्दू प्रमुख भाषा थी और पूर्वी भाग में बंगाली भाषी लोग बहुसंख्य थे। सरकार ने उर्दू को पूरे देश की एकत्र राष्ट्रीय भाषा के रूप में घोषित किया। इसका पूर्वी पाकिस्तान में व्यापक विरोध हुआ। इन विरोधों को उन्नीस सौ बावन में बंगाली भाषा आंदोलन के रूप में जाना जाता है। इन आंदोलनों ने बंगाली भाषा को पूर्वी पाकिस्तान की आधिकारिक भाषा के रूप में मान्यता देने की वकालत की। पूर्वी पाकिस्तान के आर्थिक और राजनीतिक भाषा आधार पर भी उपेक्षा की गई। इसके कारण उन्नीस सौ इकहत्तर में स्वतंत्रता का संग्राम हुआ। युद्ध के अंतिम कुछ हफ्तों में पूर्वी पाकिस्तान ने भारतीय सैनिकों की मदद से पश्चिमी पाकिस्तान को हरा दिया। इसके परिणाम से एक नए देश बांग्लादेश का निर्माण हुआ। फलस्वरूप उन्नीस सौ चौहत्तर में पाकिस्तान ने बांग्लादेश के स्वतंत्र राज्य की घोषणा की।
इस प्रकार चैप्टर संख्या दस भी कंप्लीट होता है। वीडियो अच्छा लगे तो लाइक और शेयर कीजिएगा। चैनल पर पहली बार हो तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें। हमारे चैनल की प्लेलिस्ट में आपको सभी पाठों के अभ्यास प्रश्न जो पूछे जाते हैं उनके आंसर मिलेंगे, इसलिए चैनल को सब्सक्राइब करना न भूलें और बेल आइकन को दबाएं। मिलते हैं अगले वीडियो में। Thank you.